फिल्म एक्टर इर्फान कान आज हम सब के बीच नहीं रहे इसका हम सब को बेहर अफसोस और दुख है वे एक नेक दिन इर्थान थे उन्होंने कही पिक्चरें बनाई जिसमें उन्होंने इमोशनल और पॉमेडी रोड़ कि उन्हीं पिक्चरियों के जरिये वो हमेशा हम को याद रहे हैं उनकी आखरी फिलम इंग्लिश मीडियम थी वे मुसलमान होते हुए भी शाका हट थी उन्होंने अपने एक इंटर्व्यू में एक परस्नल बास साजा करते हुए कहा था कि बक्रीब के दिन मेरे गर पक्रा काटा जाता था मैं इस अच्चा का विरोद करता थ मास खाना पसंद भी करता था बहुत है कि बला किसी बॉमार कर अंके से खाते हैं इसी पर मेरे बिता जी कहते थे कि हम मुसलमानों के घर ये ब्रहामार के से बगता हुए एसे ही उनके जीवन की रही बाते थी जो हमें अक्सर याद आति हैं उनकी हर फिल्म में रियाल्टी चाहे वो इमोशनल का रोलो, चाहे गोमेजी का, यूँ लगता ही नहीं था कि वो एक्टिंग कर रहे है, रिफान सर, आपको पूरा देश हमेशा याद करता रहेगा, आज आप हमारे भी नहीं होते हुए भी, आपकी यादें हमेशा हमारे साथ रहे हैं, मैं पूरी उमेद थी, कि वो ये केंसर की लड़ाई ठीच जाएंगे, वो जलती ठीक होकर वापस हमारे बीच आ जाएंगे, वे लंदन भी इलाज कराने गये, और अभी इंडिया में चल रहा था, उनका इंडिया में ही उनकी ठेव, लेकिन शैस से उपर वाले को ये मंजूर नहीं था, उन्होंने अपनी आखरी फिल्म, इंग्लिश मीडियम बनाते समय, बीच में एक बात कही थी, कि वो ठीक नहीं है, और शायद उन्हें पता चल गया था, कि अब ज्यादा दिन वो हमारे साथ नहीं है, लेकिन तब इतना किसी ने ज्यान नहीं दिया, फिल्मेटर इर्फान खान आज हम सब के बीच में करें, इसका हम सब को बेहरे अफसोस और दुख है, वे एक नेक दिन इलसान थी, उन्होंने कही पिक्चर हैं बनाई, जिसमें उन्होंने इमोशनल और फॉमेली रोल किये, उन्हीं पिक्चरियों के जरिये वो हमेशा हम को मैं एक पर्सनल बात साजा करते हुए कहा था कि बकरीत के दिन मेरे गर बकरा काटा जाता था, मैं इस अच्चया का विरोट करता था, मास खाना पसंद नहीं करता था, बला किसी पो मार कर हम केसे खाते हैं, इसी पर मेरे पिता जी कहते थे कि हम मुसलमानों के घर ये ब्राम इस अच्च के अच्चया के लुए टार विरोट अच्चया करते हैं, इसक्चैा ब्राम क कहते हैं.